नमस्ते मैं हूँ सचिन गोयल और अब का स्वागत करता हूँ हमारे चैनल जैपुर्दा पिंक सिटी पर मैं एक नेचरोपेथे स्कॉलर हूँ दोस्तों अगर आप इसकीन अलर्जी से परिशान है तो आज मैं आपको ऐसा नुसका बताऊंगा जिसको यूज करता ही इसकीन अलर्जी बिल्कु ठीक हो जाएगी इसको बनाने के लिए दो चीज़े लेनी है पहली चीज़े नारिल का तेल आप एक कटोरी में दो चमच नारिल का तेल ले लेना इसमें जो दूसरी चीज मिलानी है वो है नीबू का रस जियां दोसरों दो चमच नीबू का रस आप इस नारिल के तेल में मिला लेना इस तरह इसकीन अलर्जी के लिए आपकी दवा बन जाएगी इसको यूज करने का तरीका ये है कि रूई का एक टुकड़ा इसमें डुबो लेना है फिर अपनी इसकीन अलर्जी वाली जगह पर इस तरह से लगा कर छोड़ देना है तीन चार गंटे बाद आप इसे दो सकते हैं दोसरों नीबू के कारण इसे लगाने से हल्की सी जलन महसुस हो सकती है लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है इसे लगाते ही इसकीन इंफेक्शन खतामोना चालू हो जाता है और अलर्जी में हाथो हाथ आरामा जाता है इसे आप दिन में दो बार यूज कर लेना इससे इसकीन अलर्जी एक दो दिन में ही पूरी तरह ठीक हो जाएगी कई बार allergy बहुत पुरानी होती है या बहुत तेज या सीवियर होती है ऐसे में आप इसको लगातार यूज करना ये पुराने से पुरानी और तेज से तेज allergy जांगों गएर की खुजली, एक्जीमा इन सब को बिल्कुल ठीक कर देगा ये नुसका बच्चे और बड़े सबी लोग यूज कर सकते हैं ये तो बात हुए इसकी निलर्जी की हमारे ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए यहां क्लिक करें